राजधानी भोपाल में आज उत्साह के साथ दशहरा मनाया जा रहा है, जहां कोलार, छोला, अशोका गार्डन, टीटी नगर समेत 30 से ज्यादा स्थानों पर बड़े स्तर पर रावण दहन का कार्यक्रम होगा। कोलार के बंजारी दशहरा मैदान में 105 फीट ऊंचे रावण के पुतले का दहन किया जाएगा। वहीं आकर्षक आतिशबाजी भी होगी। पुराने शहर में हिंदू उत्सव समिति दशहरा चल समारोह भी निकालेगी। देखिए एक खास रिपोर्ट। भोपाल शहर में कोलार हिंदू उत्सव समिति द्वारा हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी प्रदेश का सबसे बड़ा दशहरा पर्व मनाया जाएगा। संस्था 20 साल से यह आयोजन कर रही है, जहां इस बार 105 फीट के रावण के साथ मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतलों का आतिशबाजी के साथ दहन किया जाएगा। हिंदू उत्सव समिति द्वारा बांके बिहारी मंदिर मारवाड़ी रोड से चल समारोह भी निकाला जाएगा।
ये हमारा पैंतालीसवां दशहरा है, जो कि इसके संस्थापक भास्कर ग्रुप के माननीय श्री रमेश अग्रवाल जी बाबूजी रहे हैं। और अब जो इसको हमारे पूरे दशहरे को पिछले मान के चलिए चालीस बयालीस साल से हमारी समिति के वरिष्ठ Shri Rajesh Vyas ji advocate, state bar council के को चेयरमैन राजेश बादल जी साहब, राकेश खरे साहब अब इस व्यवस्था को बनाए हुए हैं। और मान के चलिए अब पचास से साठ हज़ार लोग हमारे यहाँ सभी तरफ से यहाँ पे आते हैं दशहरे में। और इस दशहरे में हम रावण का, मेघनाथ का और इसका पुतला का दहन करते हैं, आतिशबाजी होती है, बच्चा बच्चों में हम यहाँ मिठाइयाँ बांटते हैं। और हम चाहते हैं कि हमारे संस्कार हैं, जो रामचंद्र जी भगवान के संस्कार हैं, रामायण में जो सिखाया गया है, वो बच्चे हमारे घर से निकलें, नए वंश के नए बच्चे उस चीज़ को सीखें। और ये परंपरा हम कोशिश करेंगे आप लोगों के सहयोग से, शहरवासियों के सहयोग से ये हमारी चलती रहे। और ऐसा हमारा मानना है कि ये कोई विशेष कोई राजनीतिक नहीं है, किसी भी पार्टी का हो। अभी तो इत्तेफाकन इस बार चुनाव है, क्योंकि हमारी सनातन संस्कृति है और हम चाहते हैं कि हमारा लॉ, डिसिप्लिन, ऑर्डर, संस्कृति ये चलती रहे। इन्हीं भावनाओं के साथ आप सभी को दशहरे की अरेरा कॉलोनी की तरफ से बहुत शुभकामनाएं।
मध्य प्रदेश की सबसे हमारा ये जो दशहरा है ये पैंतालीसवां वर्ष है। मध्य प्रदेश के सबसे बड़े दशहरे के रूप में इसे माना जाता है। भास्कर समूह और हमारी समिति मिलके इसका संचालन करती है। आप ये देख रहे हैं रावण, मेघनाथ, है ना, इन पुतलों का दहन भगवान श्री राम के द्वारा किया जाता है। और यहाँ पर जो पब्लिक आती है, मतलब इतना बड़ा जन सेल समूह आता है कि लोग विशेषकर आतिशबाजी ही देखने आते हैं। और हमारा जो दशहरा है, राजधानी अरेरा दशहरा उत्सव समिति, इसकी आतिशबाजी ही सबसे महत्व रखती है।
कुल मिलाकर देखा जाए तो राजधानी भोपाल में लंकापति रावण के पुतला दहन की तैयारी पूर्ण कर ली गई है, जहां शहर में लगभग 30 जगह बड़े स्तर पर रावण दहन और चल समारोह का आयोजन किया जा रहा है। Bureau report, MP news, Bhopal.